हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू आपर चैनल जीपीएसी नेटवर्क मित्रो आजे अगेन आपर चल्चा करवाने चे एन्वार्मेंटल एंजिरिंग ना मोस्ट ही पुरंग क्वेस्टन्स जे आउनले तमाम परिक्षाव माते खोबज उप्योगी था शे आपर सेट वन सेट 2 नी अंदर आपर वाद करती क्वालिटी पेरामिटर सोफ वड़र अज सेट 3 नी अंदर मापन अगेन आपर वाद करवाने चे क्वालिटी पेरामिटर सोफ वडर शुकाम आए टौपिक ने आपना वदहर धे डिप माज ऊए जे क्या में क्लास 3 अत्वा क्लास 2 नी एक्जाम आपिये जे तो तेमा environmental engineering माती कया topic माते मुख्यों ते पुछा तू होई most time पी पुछा दा questions होई ए topic छे quality parameter अन एमा पन आपना वाद के तो जे IS provision छे IS criteria छे drinking water माते आखास important topic छे एला माते आपने थोलुक deep मा जाईने एक्जाम मा आगले देऊसे खाली आपने लेक्चे स्रीस जोईने जाईने ए व्यक्ती पन सारी दे एक questions ने अटम करी सक्से आपने आज लेक्चे ने अंदर मा पन आपने आ topic विशे आपने डिसकस कर सू अना बदाएज लेक्चे चे मित्रों नीचे description में तमें जसो तो तो त engineering, structural analysis, strength of material, transportation engineering ता बदा इस लेक्चे तमने बदीश प्लेइलिस ने अंदर जोईने जासो आपना लेक्चे खाली प्रिपर करीने जासो तो पन सारा मांग्स तमें मिर भी सक्षो एनि खात्रिया पूजू पराबर तो वीडियो सर्वात करता पहला आप सर्व विद्या दे मि प्राव नाम चे मिर जाई गोहिल अने जो तमें शोशल मीडिया ने अंदर कनेक्ट थावा मांगता होई तो आ आइडिस पर मने फोलो करी सकोचो साथे कोई पन क्वेस्चेंस कोई पन डाउट ने पूछुआ मांटे इंस्टाग्रम में मेसेज पन करी सकोचो अने आपना अन्या विशयों ने जे क्वीज थाई छे आ क्वीज मा पार्टी थावा मांटे पन तो में GPSC नेटवग नामे टेलीग्रम जैनल ने पन खास जो इंगरी सकोचो तो सरवाद करें आज ना आप वीडियो निंग सब बतम आजना आपला क्वेशंस निवाद करिये तो आजना फर्स्त क्वेशंस छे विच अग्या इंस्ट्रूमेंन नी मद थी आपड़े वोटर कलर चे यह मापी सक्के छे हवे एवा इंस्ट्रूमेंन नाम चे तिन्टो मेटर तो राइट आंशर चे C तीन्टो मीटर नी मदत्या आपने वोर्टर कलर मापी सक्किये छे हैं है वोर्टर ने अलगलग प्रोपर्टीस छें जेमके हाडनेस, टर्बिडीटी, बेक्टरी अकाउन चें पीएच वेल्यू चें, कलर छें, डिसोल ओक्सिजन चें तो आ बधीच प्रोपर्टी कया-कया इंस्ट्रूमेन नी मदत्या अपने मापी सक्किये छें तो हाड़्टे स्मित्रों मापवामा आवेच्छे, EDTA मेत्र नी मदत्या आ तमारा खास यादरी रखवानों चें EDTA, ब्रावर, टर्बीडीटर नी तो आपने गईकाले सेट नवर टूमा वाद करीं तो टर्बीडी मिटर नी मदत्या आपने टर्बीडीटी वोटर मापी सक्कियें बेक्टर्य अकाउन थाई छे, MPN टेस्ट छे, Membrane Filter Technique एन नी मदत्य थाई छे pH value मापवामा आवे चे, Potentiometer आखुब भगतिनों प्रस्ण चे कि जे pH value of water से ए मापवामा आवे चे, Potentiometer नी मदत्या अन्य कलर नी तो वाद करीज, Tintometer यूज थाई छे Dissol Oxygen माटे यूज थाई चे, Winkler's मेतर अन्य एक वस्तू भीजी, जे तमाने खास ज्याद राख्वानी चे, कि जे organic matter छे, आ organic matter मिट्रों मापवामा आवे चे, BOD and COD जे टेस्ट थाई चे, तेनी मदत्या तो अलगलग property अन्य ए अलगलग properties ने मापवामा आट जे इस्टूमेन वपर आई चे, तेनी बात करी त्यार बाद आपने next question तरव आगलवादी है, तो next question से, the rain is called as acid rain when the pH is less than the water, लेके जो pH नी value केटला थी ओची हसे, तो एन आपने acid rain तरिके ओडखी सूम, तो pH नी value 5.6 गता ओची होई, तो तेने आपने acid rain गेवाई, तो आवे option तरव नजर जावी जोई है, तो 5.6 गता ची कोई value छे, खरी, तो के yes, 4.5, तो 4.5 चे आपने right answer थेगी हो, तो pH नी value एक आ क्राइटरिया तमारा खास याद राखोनों चे 5.6, तो एक वस्तु ये, और बीजी एक वस्तु याद राखोने चे कि acid rain कोना परिणाम सुरूपे आपने जोओ अमोले चे, तो एक तो जे sulfur oxide और nitrogen oxide ता बनने compound चे, बनने जे oxide चे, ये सु कर से, तो के water vapor और sunlight साते reaction कर से, और इना परिणाम सुरूपे आपने जोओ अमोले सी acidic compound, जेना आपने चे ही H2SO4, और बीजू चे HNO3, हवे H2SO4 ने सु के वाम आवे चे, तो के sulfuric acid, और HNO3 अतले के nitric acid, तो के जी sulfur oxide और nitrogen oxide ना water vapor और sunlight साते reaction थाए चे, जेना परिणाम सुरूपे आपने sulfuric acid और nitric acid मले चे, H2SO4 अपनों acid drain, और इना मने नोकराइटीर आपनों खास खबरों जीए 5.6 क्यार बाद आपला questions नी वाद करिये, तो next questions चेम, on which scale the turbidity is measured, तो कया scale ने मदद थी आपला turbidity ने मापी सक्किये छे, हवे मेतरों गईकाल आपला 4 मेतर जोई छेके, जेनी मदद थी आपला turbidity मापी सक्किये छे, अत्वतों meter, तो एक मेटर नाम थी जेक्षन 309 मेटर और 4 तर्बिडिटी रोड तो मितरों जे तर्बिडिडिडी रोड छे तेनी अंदर माँ silica scale यूज़ करों हमावे छे, हवे प्रस्टन था है क्या 4 माँती कोई ओप्सेन साज हो धासे, तो तर्बिडिडिडी रोड मेतर छे तेनी अंदर माँ standard silica scale यूज़ थाई तो आवेल इस टर्बिडिडिमिटर नी अंदर माँ blue cobalt plate चे यूज़ थाई चे ब्लू cobalt plate यूज़ थाई चे नहीं के scale यूज़ एटला माँते right answer तासे standard silica scale और standard silica scale कया मेतर नींदर वापर मां मा आऊ उसे तो के टर्बिडिडिडिडिडि रोड मेतर माँ आतली मेत को अपने इस टांड़ डेविनेशन जोई लिए कहँ मीलीग्राफ और फाइनली डिवाज़ दे सिलिका प्रोडिडिडिस्गा प्रोडीश ने वन लिटर ओफ देस्टल वोटर इस टेकन अजर यूज़ निटी तो मित्रो आटली वसु तो तमने ख़बर आसे तो इसी और्गिनाजेशन मुझव और इसी परमिसीबल क्लोराइट कंटेंग इने ड्रिंकिंग वोटर तो पीवाना पानी ने अंदर मां क्लोराइट कंटेंग केटलू हो जोए एकोरिंग टू वू तो राइट आंसर चे मित्रों लिटर इसी को लूसुत है तो पीपीएम तो आटली वस्तू खबर तो तम्हारों काम चाहिए जाएं बीजी वस्तू के मेक्सिमम लिमिन केटली है तो में तो क्यारे पर्ण चे क्लोराइट कंटेंग चे पीवाना पानी ने अंदर हजार मिली ग्राम पर लिटर थी वदारत तो के 200 mg पलीटर अतो दो acceptance limit आतली वसो तुमारा खास याद राखवानी छे त्यावा आपने नेक्स क्वेशन तरप आगर वदी है तो next question छे the presence of which of the following is the reason for temporary hardness of water एटले के जे temporary hardness of water छे एक इने कार्ण होई छे तो यह होई छे carbonate ने कार्ण है carbonate मित्रो जवाबदार छे temporary hardness in water मात्या तो right answer छे C त्यारबाद questions छे the range of size of colloidal particle तो colloidal particle नी range सू हसे तो 1 micro थी लईने 10 raise to minus 30 micrometer सुधी नी range हसे त्यारबाद questions छे the permissible limit for suspended solid for drinking water तो drinking water मात्ये suspended solid नी permissible limit के लिए होई जुए है तो यह हसे 30 mg per liter अत्यों 30 ppm बराबर 30 ppm नी limit होई छे मित्रो suspended solid for drinking water और chloride के लिए हसे तो के बसो आपन साथा साथा याद रखता जाओ ख्लोराइट मात्ये बसो और suspended solid के तो 30 त्यारबाद चे तो normal value of overflow rate for plain primary sedimentation tank ranges between the water तो यह से मित्रो 40,000-50,000 liter per square per day तो right answer चे B आ मित्रो गणी वक्त exam माँ पूछा है लो छे I think RMC नी exam माँ पूछा है लो छे तो expect करी सके के VMC होए के AMC होए तो आ questions उपर भारापेस है त्यारबा आपना questions होई है तो acceptance limit for total hardness तो hardness माँ टोटल जे acceptance limit चेक अटली यह से है तो यह से मित्रो 200 mg per liter chloride नीगेट लिया थी तो अपन एपन हाती 200 mg per liter अथो पीपीम और यह suspended solid माँ 30 mg per liter तो अब आपना questions होई है तो BOD of a treated water is should be the water तो मित्रो जे treated water चें तो आठ treated water ने अंदरमा BOD सुफाइन कर से है तो के organic matter यह अपना आगर जोई गया और organic matter fine कर से है तो treated water ने अंदरम BOD केटल होई है 10 PPM 25 PPM के 20 PPM तो मित्रो याद राक्चो के treated water ने अंदरमा 0 थी लेन 4 PPM सुधिनीज मात्रा है अथो तो यहना सुधिज हो जोई है चार PPM 3 वदर हो जोई है नहीं तो राइट आंसर आउसे निल अथो निल बराबर हो जोई है बराबर तो राइट आंसर चे डि तो मित्रो आतू आज नौपनों वीडियो I hope कि तुमने पसंद आवी होई पसंद आवी होई तो अपना वीडियो बनावी झहीं पर तू विडियो से मत्त्ता मित्रों चितला मेक्सिमूम वभको आपरी लेक्चे ञिरिस साथे अटेच स्था येटला हूं मेक्सिमूम वीडियो बनावना नावानों ट्राइग करीज्ड अलग-अलग मोडल पेड़ पर्ड बड़ पन आव